Khatti Meethi Imli की चटनी जिसे आप कम से कम छह महीना और अच्छे से अगर आपने स्टोर करके रख दिया तो लगभग आप इसे साल भर रख सकते हैं। तो यहाँ मैंने गर्म पानी में लगभग 200 ग्राम इमली डाला है और इसे ढक कर रखेंगे लगभग एक घंटे के लिए। और उसके बाद बढ़िया से इसे मसल मसल कर इसका पल्प निकाल लेंगे और इसे छान लेंगे। तो लगभग जो पल्प निकला पानी के साथ वो आधा किलो है और इसमें मुझे आधा ही किलो गुड़ डालना है। तो पल्प निकल चुका है। आप इसे दही बड़े के साथ, आलू टिक्की के साथ, किसी के साथ भी खाएँ, बहुत ही मजा आता है। तुरंत बनाना थोड़ा टफ होता है तो आप पहले से इसे बनाकर रखें। तो तेल में मैंने थोड़ा सा जीरा, ड्राई फ्रूट डाला है। तो इसमें मैंने काजू, किशमिश, खजूर के बीजे ये सब डाल दिया है और जो पल्प था ना आधा किलो इसे डाल दिया है। आधा किलो मैं यहाँ गुड़ यानी जैगरी यूज कर रही हूँ, इसके साथ लाल मिर्च पाउडर और मैंने यहाँ वो जिंजर पाउडर यूज किया है। साथ में मैंने थोड़ा सा गर्म मसाला और नमक डाल दिया है। इसके बाद बस आपको इसे लगातार चलाते हुए पकाना है जब तक इस तरह बढ़िया कलर ना आ जाए और इमली की चटनी कुछ इस तरह दिखने ना लगे। यह अभी आपको पतली लग रही है पर जैसे जैसे ठंडी होती है वैसे वैसे ये गाढ़ी हो जाती है। तो देखिए ये गाढ़ी भी हो गई। बस इसके बाद आप इसे सूखे जार में, शीशे के जार में भर कर रखें और साल भर रखना है, छह महीना रखना है तो आप इसे फ्रिज में रखिएगा। जब यूज करना है आधे घंटे पहले निकालिए और उसके बाद यूज करिए, फिर फ्रिज में रख दीजिए।